राजनीति में कभी कभार ही ऐसी तस्वीरें देखने को मिलती है जब नेता अपनी जुबान पर अडिग रहें। हालाँकि चुनावी दौर की सियासत में अधिकतर नेता बड़ी बड़ी प्रतिज्ञा ले लेते हैं और अक्सर भूल ही जाते हैं। चुनावी दौर की प्रतिज्ञाओं को पूरा करने वाले नेता भारत की सियासत में कम ही देखने को मिलते हैं। राजधानी भोपाल से एक ऐसी ही तस्वीर आपको बताने जा रहा हूँ, जिसमें कांग्रेस के दिग्गज नेता और विधायक फूल सिंह बरैया ने न सिर्फ अपनी प्रतिज्ञाओं को पूरा किया, बल्कि उन्होंने एक स्वच्छ राजनीति का नायाब उदाहरण भी पेश किया है। उन्होंने उन तमाम नेताओं को बता दिया है कि राजनीति में जुबान की कीमत होती है। दरअसल बरैया ने विधानसभा चुनाव से पहले वादा किया था कि अगर मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में बीजेपी को 50 सीटें भी मिल गई तो वो राजधानी भोपाल में राजभवन के सामने अपने हाथों से अपना मुंह काला कर लेंगे। ऐसे में उन्होंने अपने बयान पर कायम रहते हुए राजभवन के सामने मुंह काला करने पहुंचे। इस दौरान वहां पर मौजूद पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने बरैया को काला मुंह करने से रोक दिया, लेकिन सांकेतिक रूप से उन्हें काला टीका जरूर लगाया। तो ये तस्वीरें आपको बता दूं, राजनीति का एक नायाब उदाहरण है जिसमें नेता अक्सर अपनी जुबान से मुकर जाते हैं, लेकिन फूल सिंह बरैया अपनी जुबान पर कायम रहे। उन्होंने राजनीति में एक उदाहरण पेश किया है कि जब राजनीतिक दौर में अपनी जुबान दे दी जाए तो उस पर कायम रहना है और उस जुबान को पूरा भी करना है।